Welcome back guys, आप सबका स्वागत करते हैं गाइस आपके अपने यूट्यूब चैनल FANTASY DOORDARSHAN के ऊपर। तो भाई लोग आज बात करेंगे बायजूस baroda t20 challenger के बहुत ही शानदार मुकाबला के बारे में, जिसमें ग्लैडिएटर आज आपको चैलेंजर के साथ में खेलती नजर आएगी। मेगा लीग 75 लाख की खेली जाएगी तो कंपटीशन बहुत हाई देखने को मिल जाएगा। तो भाई ऐसे मुकाबलों में जीतना बेहद आसान रहता है, बस आपको दो चीज़ों का ध्यान रखना है, एक रहेगा बैटिंग ऑर्डर, दूसरा गाइस टीम परफॉर्मेंस। ये दोनों चीज़ें अगर आपके पास अच्छे से नॉलेज के साथ आ जाती हैं तो आप किसी भी लीग में बीट करेंगे और आपका कॉम्पिटिटर जितना भी स्ट्रॉन्ग रहेगा आप आसानी से उसे बीट कर पाएंगे। बट इस मुकाबला में आपको वन साइडेड विनिंग करने का मौका मिलेगा, तो वीडियो को स्किप नहीं करना है गाइस, लास्ट तक देख लीजिएगा, आपकी जो विनिंग है वो 100% हो जाएगी, किसी भी लीग को ज्वाइन कर लीजिएगा। तो आइए पहले जान लेते हैं दोनों टीमों की ओवरऑल परफॉर्मेंस के बारे में। तो आज ग्लैडिएटर टीम आपको टक्कर देती नजर आएगी, विनिंग चांसेस ग्लैडिएटर टीम के ज्यादा रहेंगे। पॉइंट टेबल के हिसाब से अब तक 7 मुकाबला खेला है, से विनिंग कर चुकी है, एक मुकाबला लॉस्ट किया है और 24 पॉइंट के साथ ये नंबर 2 की टीम आ जाती है। इसके ठीक नीचे आपको चैलेंजर टीम देखने को मिलेगी जिसने 7 मुकाबला खेला है, 3 विनिंग की है, 4 लॉस्ट किया है और 12 पॉइंट अर्निंग किए हैं, जिसके चलते थोड़ा सा लो कॉन्फिडेंस के साथ खेलती नजर आएगी। तो भाई आज टॉस का वेट ना करते हुए पहले से ज़्यादा विनिंग टीमें जीएल के लिए ग्लैडिएटर के पक्ष में क्रिएट कर लीजिएगा। मेरी से आज फेवरेट टीम रहेगी, आपकी कौन सी है जी आप मुझे कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा। और लास्ट हेड टू हेड भी ग्लैडिएटर ने आसानी से विन किया था, जिसमें डिफेंड करते टाइम 194 का टारगेट दिया था 3 विकेटों के नुकसान के ऊपर। चैलेंजर टीम चेस करने उतरी और 9 रन के अंतराल से गाय चूक गई, जिसके चलते 6 विकेटें गंवाई और 175 टोटल कर पाई। विकेटें भी ज़्यादा सेकंड इनिंग में आपको गिरती नजर आएगी, वो टीम पर नहीं निर्भर करेगा। अगर ग्लैडिएटर भी चेस करने आती है तब भी विकेटें आपको ज़्यादा गिरती नजर आएगी। तो भाई अगर आप बॉलिंग के पक्ष में टीम क्रिएट करेंगे तो ध्यान रखिएगा, जो टीम पहले डिफेंड करने आती है तो उसके बॉलर ज़्यादा ट्राई कर लीजिएगा, क्योंकि चेस करते टाइम थोड़ा सा जहां पर, अ, विकेटें ज़्यादा गिरती नजर आती है। यही रीज़न रहता है कि हमेशा पहली इनिंग में कम विकेटें गिरती हैं, सेकंड में आपको ज़्यादा गिरती नजर आएगी। वैसे देखा जाए बैटिंग ऑर्डर के हिसाब से ग्लैडिएटर आपको स्ट्रॉन्ग देखने को मिल जाएगी और मुझे लगता है आज भी एक्सपेक्टेशन टारगेट आपको 190 के आसपास का देखने को मिल जाएगा अगर ग्लैडिएटर टीम खेलने आती है। अगर चैलेंजर आती है तो ऐसे में 160 और 70 के बीच का स्कोर आपको देखने को मिल जाएगा। बट दोनों तरफ से जो विनिंग चांसेस हाई रहेंगे वो ग्लैडिएटर के रहेंगे, क्योंकि इसका बैटिंग ऑर्डर इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अगर ये टीम चेस करने आती है तब भी विन कर जाएगी, अगर डिफेंड करने आती है तब भी विन कर जाएगी। इसके बैटिंग ऑर्डर में अमित पाशी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पिक है, इसके अलावा शुभम यादव हैं, पाटिल हैं, तो भाई इसके अलावा मल्हेर गवारिया हैं और शालिन शाह हैं। ये टॉप ऑर्डर के इनका बैटिंग यूनिट है जो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। अगर दो प्लेयर भी चल जाते हैं तो भाई आसानी से विन कर जाएंगे आज का मुकाबला। तो आपको टॉप के जो पिक्स हैं उसे जरूर उठाना है, मल्हेर, पाटिल, शुभम यादव और अमित पाशी। जे प्लेयर के ज़्यादा हाई चांस रहेंगे बल्लेबाजी के तौर पर ज़्यादा लंबी बल्लेबाजी करने के, क्योंकि विकेटें ज़्यादा नहीं गिरती हैं तो हम ज़्यादा, अ, जो पिक्स हैं वो ऊपर की उठाएंगे। शालेन को चाहो तो आप डिफरेंटल पिक के तौर पर ट्राई कर सकते हैं। मानव थोड़ी सी रिस्की पिक हो जाएगी और थंडल भी ऐसे बल्लेबाज आपको खेलते मिलेंगे, ये भी थोड़ी सी रिस्की पिक रहेगी। तो ऊपर के 4 बल्लेबाज को जरूर आप इंपॉर्टेंट पिक के तौर पर लेकर चलिएगा। और वहीं चैलेंजर का बात करें तो टॉप ऑर्डर में कुछ खास पिक्स आपको नहीं मिलेंगी। लास्ट मुकाबला में अच्छा नहीं किया था आयुष राय ने, थोड़ा सा रुक कर खेलते नजर आए थे। और ध्रुव पाटिल इंपॉर्टेंट पिक है, बट देखिएगा इस बहुत ज़्यादा लो स्ट्राइक रेट के साथ खेले थे, 21 बॉलों पे 24 किया था। अभिजीत कुमार लंबा खेल सकते हैं इस टीम की तरफ से और मेरी जो फेवरेट पिक है वो राजीव यादव रहेंगे।
टीम चैलेंजर में से हो सकते हैं लास्ट परफॉर्मेंस देखते हुए बल्लेबाजी के लिए ऊपर प्रमोट किया जाए। बाकी बॉलिंग पे नजर डालें तो हेड टू हेड में लास्ट जो ग्लैडिएटर की टीम से मल्हार हैं गाइस, ऊपर एक तो खेलते मिलेंगे, बाकी बॉलिंग से प्रॉफिट देंगे आपको। तीन विकेटें निकाली थी इन्होंने, बहुत इंपॉर्टेंट पिक है, ज़्यादातर बल्लेबाज इनके सामने स्ट्रगल करते नजर आए थे। हर्षल प्रजापति दो विकेटें निकाली थी, अशोक देसाई रहे थे, एक विकेटें निकाली थी। तो जे प्लेयर रहेंगे आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक, बट शालिन शाह को भी लेकर चलेंगे गाइस, क्योंकि जे आपको डेथ का ओवर करते नजर आएंगे। डेथ ओवर में क्या रहता है, बल्लेबाज खुलकर खेलते हैं, बड़े स्ट्रोक लगाते हैं, इजिली एक तो विकेटें गिर जाती हैं। वही चैलेंज टीम का बॉलिंग यूनिट देखे तो वैसे तो तीन विकेटें निकाली थी चैलेंजर टीम ने, जिसमें पहले शुरुआती दौरान में यशवर्धन ने एक विकेट निकाली थी, भट्ट ने एक विकेट निकाली थी और लास्ट में राजवीर यादव ने एक विकेट निकाली थी। राजवीर यादव बल्ले और बॉलिंग ये भी आपको दोनों से प्रॉफिट दे सकते हैं। तो ये कुछ रहेगी गाइस इंपॉर्टेंट पिक जिनको हम मद्देनजर रखेंगे लास्ट मुकाबला के चलते। और मैन ऑफ the player जो रहे थे वो मल्हार रहे थे, तो भाई आपको ये चीज़ जरूर नोटिस कर लेनी है। तो अभी बात करते हैं भाई आज के मुकाबला के बारे में। तो सबसे पहले बोलूंगा कि आपका भाई आपके लिए एक बहुत ही यूनिक सा एप्लीकेशन लेकर आया भाई, जिसका नाम है dream11। इंडिया का बहुत ही ट्रस्टेबल एप्लीकेशन है, गौतम गंभीर इसके ब्रांड एम्बेसडर आ जाते हैं। मैं लगातार इसके ऊपर मुकाबला खेलता रहता हूं, अभी भी मेरा एक मुकाबला पेंडिंग में होगा। तो भाई देख सकते हैं मैं सेकंड इनिंग खेल रहा हूं, अभी पेंडिंग में है, तो जिसमें मेरा रैंक वन चल रहा है। तो अच्छी खासी टीम मैंने क्रिएट की थी। तो आप अगर फर्स्ट इनिंग नहीं खेलना चाहते सेकंड खेल सकते हैं, तो बड़े ही बड़े अंतराल से आपको विनिंग करने को मिल जाती है। तो ऐसे अक्सर मैं फुटबॉल भी जहाँ पर खेलता रहता हूँ, फुटबॉल में भी अच्छा खासा हमारा विनिंग हो जाता है। कंप्लीट में देखें तो जहाँ पर मैंने जो आज मुकाबला खेला था उसमें भी मैंने फर्स्ट रैंक की, तो चार बंदों की टीम थी जिसमें मैंने बीट किया सभी को। तो अच्छी खासी हमारी टीम रहती है, तो आप भी प्रॉफिट ले सकते हैं इस एप्लीकेशन के ऊपर। और बड़ी बात जो रहती है, जहां पर कबड्डी हो cricket हो, हमेशा आपको यूनिक ऑफर मिलते रहते हैं। जैसे कि अगर आप cricket खेलना चाहते हैं तो भाई cricket के हर मुकाबला में और कबड्डी के हर मुकाबला में आपको पांच टीमों के साथ ज्वाइनिंग करने पर सही एंट्री फ्री में मिल जाती है। प्रॉफिट बहुत ज़्यादा रहता है और कम इन्वेस्टमेंट में आपको बोनस लगाने को मिल जाता है, दस परसेंट आप बोनस यूज़ कर पाएंगे। एप्लीकेशन का लिंक मैं नीचे डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आपको वहां से डाउनलोड कर लेना है। और मेरा संदीप, आ, संदीप इलेवन रेफर को ट्राई करने पर आपको अप टू ग्यारह, सॉरी अप टू दो हज़ार तक का कैश बोनस मिल जाएगा, जिसको आप एज ए बोनस यूज़ कर पाएंगे। तो भाई जल्दी से जाइएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा dream11 के एप्लीकेशन को। मैं यहीं पर खेलूंगा आज का मुकाबला। तो बात करें अगर आज की वीडियो के बारे में, तो भाई चलकर बनाते हैं आज एक दमदार टीम, एक बढ़िया टीम। और वीडियो अच्छा लगा अब तक तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मुझे मोटिवेट करने के लिए चैनल को जो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो भाई बात करते हैं पहले विकेट कीपर सेक्शन की। दोनों आपको ओपनर दिखाई देंगे, दोनों आपको एक्टिव ले लेंगे। आयुष राय का बात करें तो गाइस पिक बहुत अच्छी है, किसी मुकाबला में बहुत ज़्यादा अच्छा कर देते हैं, किसी में बहुत बुरा कर देते हैं, लगातार अच्छा नहीं किया है। डब्ल्यू ए आर के खिलाफ बहुत अच्छा खेले थे, इसके बाद कुछ खास परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिला। इसके मुकाबला में अमित बासी बहुत अच्छी पिक रहेगी आपके लिए। जे भी टॉप ऑर्डर में आपको पावर प्ले में खेलते मिल जाएंगे। खासतौर पर इन्हें चेस करना भी बहुत अच्छा लगता है। चेस करते टाइम इनकी स्ट्राइक रेट डेढ़ सौ से बढ़कर एक सौ सत्तर के बीच की हो जाती है। पारी में ज़्यादा चौके और छक्के लगाते हैं और तिरासी रन अब तक हाईएस्ट कर चुके हैं टी ए टी के खिलाफ। लास्ट में एफ आई जे के खिलाफ इन्होंने 48 रन की पारी खेली थी, जिसके चलते और भी ज़्यादा हाई कॉन्फिडेंस के साथ खेलते नजर आएंगे। तो अमित पासी आपके लिए अच्छी पिक है। वेल एंड आने अगर आप दोनों को ले सकते हैं, बट अगर आपके पास ऑप्शन रहती है तो आप अमित पासी के साथ जाइएगा। एक पिक करेंगे तो अमित पासी है, अगर दो ट्राई करना चाहते हैं तब आप आयुष राय को ड्रॉ ट्राई कर सकते हैं। तो भाई बात करें अगर बल्लेबाजी यूनिट के बारे में तो पाटिल फिलहाल पाटिल टॉप ऑर्डर की पिक है और लास्ट में 57 किया था। लास्ट मुकाबला टीम से बाहर रहे थे, उसके पहले लगातार मुकाबला खेलते नजर आए थे। खेलते हैं तो वेल एंड आना गाइस जरूर पे करेंगे, बट नहीं खेलते हैं तो ऐसे में अभिजीत कुमार जो कि ध्रुव पाटिल के ऊपर आपको खेलते नजर आएंगे। तो अभिजीत अच्छी पिक है, बहुत अच्छा करते हैं, अब तक एक हाफ सेंचुरी लगा चुके हैं। लास्ट मुकाबला में 44 रन की पारी खेली थी। तो इसके बाद नंबर 2 की बड़ी पिक आपके लिए ध्रुव पाटिल रहेंगे, लगातार अच्छा करते हैं और ज़्यादा मुकाबलों में दो से ज़्यादा हाफ सेंचुरी लगा चुके हैं। तो भाई दोनों को अगर कंपेयर करें तो दोनों में से अगर एक को पिक करना चाहेंगे तो ध्रुव पाटिल को लेकर चल सकते हैं, वरना अगर दोनों को पिक करेंगे तो तभी आपके लिए वेल एंड डन ऑप्शन रहेगी, क्योंकि दोनों ही आपको टॉप ऑर्डर में खेलते मिल जाएंगे। बट बल्लेबाजी के हिसाब से देखें तो आपको ग्लैडिएटर टीम थोड़ी सी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग देखने को मिल जाएगी। बाकी जो मानव बटाकर हैं, आपको बोला था कि ये मिडिल ऑर्डर में खेलने आते हैं, थोड़ी सी रिस्की पिक रहेगी क्योंकि बल्लेबाजी आने के साथ तब भी बहुत कम हो जाएंगे अगर ग्लैडिएटर की टीम चेस करने आती है, क्योंकि टॉप ऑर्डर इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, मिलकर टारगेट को पूरा कर सकता है। ऐसे में विडाकर के कम चांस रहेंगे बल्लेबाजी आने के। अगर डिफेंड करने आती है तब आप जीएल में रिस्की टीम में विडाकर को मौका दे दीजिएगा। तो भाई इनके बाद ज़्यादा सबसे इंपॉर्टेंट पिक है, मैच आते आते इनकी सिलेक्शन ईजिली 98 के पार की हो जाएगी, तो बहुत इंपॉर्टेंट पिक है, इनके बिना ज़्यादा टीमें क्रिएट मत कीजिएगा। राजवीर यादव भी एक ऐसी पिक रहेगी जो आपको बल्ले और बॉलिंग दोनों से प्रॉफिट दे पाएंगे। टॉप ऑर्डर की पिक है, बल्ले से फ्लॉप नजर आते हैं तो बॉलिंग के चलते, वरना दोनों तरफ से बेनिफिट दे पाएंगे। और हेड टू हेड में परफॉर्मेंस राजवीर यादव का बहुत अच्छा रहता है, हालांकि लास्ट दो मुकाबला अच्छा नहीं खेला है, जिसके चलते ज़्यादा लोग इन्हें ड्रॉप करने की गलती करेंगे। तो भाई थंडाल का बात करें तो एफआईजी के खिलाफ अच्छा खेले थे, उसके बाद लगातार अच्छा नहीं किया है। अगर ज़्यादा बल्लेबाज ट्राई करते हैं तब आप लगा सकते हैं, फिलहाल मैं अपनी टीम में नहीं रखूंगा और किसी के खेलने के चांसेस नहीं है। अगर ये तीन प्लेयर में कोई प्लेयर ड्रॉप होता है, ऐसे में मैं उसको ड्रॉप करते हुए पिक कर लूँगा अभिजीत कुमार को, जो मैं पहले क्लियर कर देता हूँ। तो भाई अभी तक अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिएगा गाइस, मुझे आपकी मोटिवेशन और सपोर्ट की बहुत ज़्यादा जरूरत रहती है, तो जल्दी से आपको प्रेस कर देना है लाइक के बटन को। तो भाई ऑलराउंडर सेक्शन में सबसे पहले पिक करेंगे जहां पर महाल गवारिया को, जो कि लास्ट मुकाबला के मैन ऑफ the play रहे थे, बहुत अच्छा खेलते हैं और चैलेंजर के खिलाफ खेलने में बहुत अच्छा लगता है। देसाई को लेके चलेंगे, दो मुकाबला में हैट्रिक लगा चुके हैं। इसके बाद प्रजापति बेस्ट पिक रहेगी और भाई जे बट्टी को हम लेकर चलेंगे, चार ऑलराउंडर ट्राई करेंगे क्योंकि ऑलराउंडर के ऊपर ज़्यादा आज का मुकाबला फोकस करते हुए ज़्यादा पिक्स रखेंगे और सुलाकी बहुत ज़्यादा रिस्की पिक हो जाएगी। प्रतीक सोलंकी को आप तभी पिक कीजिएगा अगर जीएल के लिए रिस्की टीम क्रिएट करेंगे, उसमें आप डाल सकते हैं, वो भी बहुत ज़्यादा रिस्की, क्योंकि भाई अब तक 10 के ऊपर का स्कोर इन्होंने नहीं किया है और एक्सपेक्टेशन ज़्यादा से ज़्यादा आप 15 या 20 के आसपास का इनसे रन एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं फैंटेसी की एप्लीकेशन के ऊपर। तो मैं बोलूँगा अगर आप इन्हें निकाल देंगे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा आपको, इसको लगाने के बाद भी कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा, इसको निकालने के बाद भी कुछ खास फर्क नहीं पड़ेगा।
और जयसवादा ने भी कुछ खास झंडे नहीं गाड़े हैं तो इनको भी बाईस फिलहाल के लिए ड्रॉप करते चलेंगे। अगर तीन और उन्हें ट्राई करते हैं तो ऊपर के तीन उठा लीजिएगा, बट को उठा सकते हैं, जरूरत पड़ने पर अच्छी खासी बल्लेबाजी भी बट कर लेते हैं। देसाई और इसके अलावा गवारिया, ये तीनों बैटर पे है, चार पे करते हैं तब आप प्रजापति को पे कर सकते हैं। अगर प्रजापति को ड्रॉप करते हैं तो आप बॉलिंग सेक्शन में इजाफा कर लीजिएगा। तो भाई फिलहाल के लिए बॉलिंग यूनिट पर आते हैं। बॉलिंग यूनिट में जो सबसे इंपॉर्टेंट पिक हैं वो गुडारा रहेंगे। इसके बाद यशवर्धन ने लगातार विकेटें निकाली है और हलाई को लेकर चलेंगे ये तो भाई हलाई भी एकमात्र ऐसे प्लेयर हैं जो वार के खिलाफ चार विकेटें निकाल चुके हैं, कभी भी अच्छी विकेटें निकाल सकते हैं। और अगर आप थोड़ा सा ज़्यादा झुकाव चाहते हैं ग्लैडिएटर के पक्ष में तो शाह को भी पिक कर सकते हैं। बट शाह ने कभी कभार एक दो विकेटें निकाली हैं, बट लगातार किसी मुकाबले में विकेटें नहीं भी निकाल पाते, इको थोड़ी सी ज़्यादा रहती है जिसके चलते ज़्यादातर बल्लेबाज औरों को रुक कर खेलते हैं और शाह की पिटाई कर देते हैं। यशवर्धन जैसे भी रहेंगे एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं, दो प्लस विकेटें आपको इजीली निकाल कर दे देंगे। तो इनके बाद किसी और प्लेयर को वाइज आप एक बिल्कुल मत कीजिएगा, ज़्यादा बॉलर ट्राई मत कीजिएगा। अगर चार बॉलर ट्राई करते हैं तो ऐसे में चार को आप रख सकते हैं अपनी टीम में, इतना ही बोलूँगा। तो भाई बात करें अगर कैप्टनसी ऑप्शन का बारे में तो जहाँ पर आज गवारिया रहेंगे लास्ट मुकाबला के चलते पॉपुलर पिक में as a captain head to head में, देसाई को आप बीसी रख सकते हैं, दोनों का कॉम्बिनेशन तालमेल आपको आसानी से विन करा देगा हेड टू हेड में। तो भाई वहीं अगर आप जीएल खेलना चाहते हैं तो ये राजवीर यादव सबसे इंपॉर्टेंट पिक है भाई, लास्ट मुकाबला बहुत अच्छा खेले थे, ज़्यादा लोगों ने ड्रॉप कर रखा है, एज ए कैप्टन लोग टीम में ट्राई नहीं करेंगे, हो सकता है इन्हें एज ए सिलेक्टर टीम में रखा जाए। बट इसके अलावा ज़्यादा बहुत अच्छी पिक है, ध्रुव पाटल टॉप ऑर्डर की पिक है, ये भी आपको टॉप ऑर्डर में खेलते नजर आएंगे। और जे बट ये ऐसे प्लेयर रहेंगे जिन्हें लोग टीम में जरूर ट्राई करेंगे, कैप बनने के चांस बहुत कम रहेंगे और बेस्ट ऑप्शन रहेगी गाइज, आप इन्हें जरूर ट्राई कीजिएगा जीएल में और पासी को भी लगा लीजिएगा एज ए कैप्टन जीएल में। तो भाई कैप्टनसी ऑप्शन के बाद बात करें पूरी टीम का, तो ज़्यादा फोकस रखा है आज मैंने ऑलराउंडर सेक्शन के ऊपर। आप आपको एक बार पॉज करके टीम को जरूर देख लेना है, छः और चार का पाँच का मैं कॉम्बिनेशन लेकर चला हूँ। तो ये रहेगा आज मेरा फाइनल टीम। अगर लाइन में बदलाव नहीं होता तो सेम टीम के साथ मैं ट्राई करूंगा आज के मुकाबला में। और वीडियो अच्छा लगे तो भाई लाइक जरूर कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। जो टीम आपको देता हूँ खुद भी वही लगाता हूँ, हारेंगे साथ में जीतेंगे भी साथ में। मिलते हैं भाई अगली वीडियो में।